दोस्तों अगर आप एक इंस्टाग्राम यूज़र्स हो और आपको भी कुछ इस तरह की प्रॉब्लम आ रही है, जैसे कि आप यहाँ पर डिस्प्ले पर देख सकते हो, thanks for provide your information. अगर आपका इंस्टाग्राम लॉगिन नहीं हो रहा है, आपको जो है ऐसा एरर देखने को मिल रहा है जिसमें आप यहाँ पर परेशान हो रहे हो, आपका अकाउंट लॉगिन नहीं हो रहा है, तो इस video को देखने के बाद में आपकी ये प्रॉब्लम दो मिनट के अंदर सॉल्व हो जाएगी। अगर आप चाहते हो कि हमारा जो अकाउंट डिसेबल हुआ है वो फिर से रिकवर हो जाए, तो हमारी इस video को आपको बिना स्किप किए एंड तक देखना है। जो तरीका हम आपको बताएंगे बस आपको उसको फॉलो करना है। उसके बाद में आपका जो अकाउंट होगा वो रिकवर हो जाएगा, पहले की तरह जो है उसको आप यूज़ कर पाएंगे। तो यहाँ पर ये जो प्रॉब्लम आपको आती है ये इसलिए आती है क्योंकि यहाँ पर इंस्टाग्राम को कभी-कभी हमारे अकाउंट्स पर शक हो जाता है, तो वो हमारे से हमारे डिटेल को प्रोवाइड करने के लिए कहता है। यानी कि वो ये चाहता है कि भाई कोई भी बंदा यहाँ पर फेक आईडी को यूज़ ना करे, तो इसलिए जिस अकाउंट्स पर उसको शक होता है तो उसके अकाउंट को वो डिसेबल कर देता है। अब यहाँ पर इंस्टाग्राम कहता है कि आपको एक फॉर्म सबमिट करना होगा जिसमें आप अपनी डिटेल को प्रोवाइड कराएंगे, डिटेल हमें बताएंगे और हम उसको चेक करेंगे, रिव्यू करेंगे। उसके बाद में हम आपके अकाउंट को फिर से आपको वापस कर देंगे, फिर से आपका अकाउंट हम यहाँ पर चालू कर देंगे। तो अब इसके लिए हमें एक फॉर्म सबमिट करना होता है। अब कुछ पर्सन को यहाँ पर ये नहीं पता होता है कि फॉर्म को सबमिट कैसे करना होता है, तो इस video में हम आपको यही बताएंगे कि फॉर्म को आपको कैसे सबमिट करना है और किस तरह से इंस्टाग्राम टीम के पास में अपनी एक रिपोर्ट को बना करके सेंड करना है, जिससे इंस्टाग्राम टीम आपकी जो है उस रिपोर्ट को, आपकी डिटेल को चेक करेगी। उसके बाद में जो है आपके अकाउंट को रिकवर कर देगी, आपके पास में वापस से उसको भेज देगी और आप अपने इंस्टाग्राम अकाउंट का पासवर्ड रीसेट करेंगे और आपका जो अकाउंट होगा सौ परसेंट यहाँ पर चालू हो जाएगा। तो अब हम चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर और हम आपको बताते हैं कि किस तरह से आपको उस फॉर्म को सबमिट करना होगा। तो चलिए video शुरू करते हैं। video स्टार्ट करने से पहले अपने भाई का नाम जान लीजिए। मेरा नाम है शाहिद और आप देख रहे हैं Shahid SS YouTube channel. Channel पर नए हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर प्रेस कर लो ताकि आने वाली मेरी video की अपडेट आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों ये जो आप मेरी video देख रहे हो इसी के डिस्क्रिप्शन में जा कर के भी आप लिंक पर क्लिक करके उस फॉर्म पर जा सकते हो जिसको आपको फिल करना है, या फिर अगर आपका वो लिंक काम नहीं कर रहा है तो आप डायरेक्ट जो है गूगल को ओपन करेंगे क्रोम ब्राउज़र के अंदर, वहां पर आप गूगल में सर्च करेंगे my Instagram account was deactivated. तो यहाँ पर ये सर्च करने के बाद में ऐसा इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। सबसे ऊपर में एक लिंक दिखाई देगी, उसको इग्नोर कर देना है। सेकंड नंबर पर आपको यहाँ पर एक फेसबुक का आइकन दिखेगा, उसी के ठीक नीचे वाली लिंक पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर हम इस पर क्लिक कर लेते हैं। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो इस तरह का इंटरफेस, ऐसा फॉर्म हमारे सामने खुल करके आ जाएगा जिसको हमें फिल करना होगा अपनी डिटेल इसके अंदर फिल करनी होगी और इंस्टाग्राम टीम को जो है इस फॉर्म को सबमिट कर देना है, इसको सेंड कर देना है। इंस्टाग्राम टीम हमारे अकाउंट को चेक करके हमारे अकाउंट को हमें रिकवर कर देगी। अब मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ कि इस फॉर्म के अंदर आपको क्या-क्या लिखना है, क्या-क्या चीज़ भरनी है। सबसे ऊपर फर्स्ट में यहाँ पर आप देख सकते हो फुल नेम, तो यहाँ पर से जो आपसे मांगा जा रहा है वो फुल नेम है। तो आप सबसे पहले आप अपना फुल नेम यहाँ पर डालेंगे। सेकंड नंबर पर आपकी जो ईमेल आईडी है, अब अगर आपके पास में वो ईमेल आईडी है जिससे आपने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट को बनाया है तो वही आप यहाँ पर एंटर करें। और अगर आपके पास में ईमेल आईडी वो नहीं है, आपने जो है फेसबुक से अकाउंट बनाया है, नंबर से बनाया है, तो आपके पास में कोई भी जो ईमेल आईडी चल रही हो वो यहाँ पर आप डाल देंगे। फर्स्ट में नाम डालेंगे, सेकंड नंबर पर ईमेल आईडी डालेंगे और थर्ड नंबर पर आप अपने इंस्टाग्राम अकाउंट का यूज़र नेम एंटर करेंगे। यहाँ पर थर्ड नंबर वाले बॉक्स में आपको ध्यान रखना है, अपने इंस्टाग्राम का जो यूज़र नेम था आपका उसी को यहाँ पर एंटर करना है। उसके बाद में यहाँ पर जो है अब यहाँ फोर्थ नंबर वाले बॉक्स में आपको एक मोबाइल नंबर देना होगा जो कि चालू होना चाहिए। अब ये मोबाइल नंबर जब कुछ लोग देते हैं तो यहाँ पर मिस्टेक करते हैं, वो कंट्री का कोड नहीं देते हैं। जैसे कि इंडिया का जो कंट्री कोड है वो नाइन वन है, तो यहाँ पर से जो है आपको पहले नाइन वन देना है और इसी के साथ में मिला करके स्पेस नहीं देना है, आगे मिला करके अपना जो है यहाँ पर मोबाइल नंबर आपको टैप कर देना है। उसके बाद में आप यहाँ नीचे देख सकते हो एक बॉक्स दिखाई दे रहा है। इस बॉक्स के अंदर आपको जो है कुछ लिखना होता है, जैसे कि मैं आपको जो बताऊंगा आपको वही लिखना है। जैसे कि मैं यहाँ पर बॉक्स पर क्लिक करता हूँ और एक मैसेज को यहाँ पर मैं पेस्ट करूँगा कुछ इस तरह से। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमने मैसेज को जो है यहाँ पर पेस्ट कर दिया है। तो इसी तरह से इस मैसेज को जो है आपको यहाँ पर लिखना है। सारी चीज़ें आपको यहाँ पर ये देख लेनी है। video को आप यहाँ पर जो है बड़ा करके देख सकते हो ताकि जो है आपको ये मैसेज दिख जाए। तो ये पूरा का पूरा मैसेज जो मैंने यहाँ पर टैप किया है सेम यही लिखना है। और नीचे में सेंड का एक ऑप्शन है, उस सेंड के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद में आपकी जो रिक्वेस्ट है वो इंस्टाग्राम टीम के पास में चली जाएगी। उसके बाद में आपको 24 घंटे का वेट करना है। 24 घंटे का वेट करने के बाद में आपके ईमेल पर एक मेल आएगा, जो कि जो आपने ईमेल आईडी दी होगी उस पर एक मेल आएगा जिसमें एक लिंक दिया जाएगा। उस लिंक पर क्लिक करने के बाद में आप अपने पासवर्ड को रीसेट कर पाएंगे, रीसेट यानी कि चेंज कर पाएंगे। और उसके बाद में जो है आपका जो अकाउंट होगा 100% यहाँ पर रिकवर हो जाएगा और आप फिर से उसको यूज़ कर पाएंगे। तो गाइज इस तरह से इस प्रोसेस को फॉलो करके आप अपनी इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो और उसके बाद में अपने अकाउंट को पहले की तरह यूज़ कर सकते हो। I hope कि आपको ये video अच्छी लगी और आपको ये पसंद आई है तो इसको लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं आपसे अगली video में।